जी, आज हम डिस्कस करेंगे रिगार्डिंग जो अकाउंट की हेल्थ में जाएंगे। हम देखें परफॉर्मेंस में जाकर अकाउंट की हेल्थ में जाएंगे और ये सेलर सेंट्रल अकाउंट एक मैंने आपको दिखाया है जो कि रिस्क ऑफ डीएक्टिवेशन पर है। और मतलब इसमें हम देखेंगे कि डिफरेंट जो सिनेरियोज होते हैं पॉलिसी कंप्लायंस के, उनको हमने डिस्कस करना स्टार्ट करना है। अब इसमें देखें, हमने कल जो डिस्कस किया था वो ये वाला पोर्शन किया था ODR से रिलेटेड। इसमें हमने थॉरली डिस्कस किया था कि 3 फैक्टर्स होते हैं, नेगेटिव फीडबैक होता है, A to Z guarantee claim होता है और चार्ज बैक क्लेम होता है। ठीक है, इसके बारे में हमने डिस्कस किया था कि अगर इसकी डीएक्टिवेशन या इसकी वजह से कोई <clears throat> account में प्रॉब्लम आती है तो उसको कैसे ओवरकम किया जाता है। अच्छा, मैंने आपको कहा था कि कल हम जो डिस्कस करेंगे वो product condition customer complain, ये अकाउंट पर आई थी, इसको मैंने रिमूव कर दिया है वैसे अभी तो, लेकिन उसको रिमूव करने के लिए आपको एक अपील सबमिट करवानी पड़ती है, प्लस उसके साथ आप इनवॉइस अटैच करते हो। सो सबसे पहले product condition customer complain होती क्या है, इसके बारे में मैं आपको थोड़ा सा बता देती हूँ। <clears throat> अच्छा, यहाँ पर अभी तो कोई पॉलिसी वायलेशन नहीं आ रही ना, लेकिन मैं आपको इसके बारे में इस तरह से गाइड करूंगी कि मैं एग्जाम्पल के तौर पर प्रोडक्ट ही दिखा देती हूँ। यहाँ पर <clears throat> एक थी ट्रांसफॉर्मर बोट प्रोडक्ट थी, ठीक है, वो मतलब टॉय था एक, और बल्कि ट्रेलर था, बॉट नहीं था, उसमें बॉट मिसिंग था, यानी कि एक टॉय था, वो प्रोडक्ट बिल्कुल सही ब्रांड की थी, लेकिन उस प्रोडक्ट में प्रॉब्लम ये था कि प्रोडक्ट के अंदर एक पार्ट मिसिंग था जो कि सब कस्टमर की तरफ से complain थी उसमें। <clears throat> जी, ये बॉट टॉयज ही हैं, इसमें ये ब्लू वाला था, ये ब्लू वाला एक सेपरेट भी होगा यहाँ पर। एक मिनट ओपन कर लेते हैं, फिर उसी हिसाब से आप बताती हूँ। उसका ऐसे भी था लेकिन अभी मेरे जहन में नहीं आ रहा, अभी यहीं पर ही होगा ये वाला, ये रेस्क्यू बोर्ड था, ठीक है। ये प्रोडक्ट है, इसको मैं ओपन करती हूँ एक मिनट और फिर इसके बारे में डिटेल बताती हूँ। रियल एग्जांपल से आपको समझ आ जाएगी ना कि वहां पर प्रॉब्लम आई हुई थी कि प्रोडक्ट कस्टमर condition complain थी ये वाली, ठीक है, कि कस्टमर कह रहा था कि जो हम ऑर्डर कर रहे हैं ना उसमें कुछ ना कुछ मिस है। ये एक और तरह का भी सिनेरियो था, वो भी मैं आपके साथ अभी डिस्कस करूंगी कि काफी तरह से प्रोडक्ट्स में प्रॉब्लम आ जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल एक और केस था, उसमें था एक फ्राइंग पैन था, लेकिन ना फ्राइंग पैन में डिफरेंस क्या आ रहा था कि जो कस्टमर ऑर्डर कर रहा था वो प्रोडक्ट थी, लाइक आप समझ लो कि उसका पैन का जो हैंडल था ना वो था नॉन वेल्डेड, लेकिन हम जो भेज रहे थे वो वेल्डिंग वाला भेज रहे थे, क्योंकि जब हमने परचेज किया था सप्लायर से तो उस टाइम हमें नहीं पता चला था कि ये प्रॉब्लम है इस प्रोडक्ट के अंदर, कि ये फीचर इसका मैच नहीं करता। ब्रांड भी सेम था, प्रोडक्ट भी सेम थी, साइज भी सेम था, लेकिन वेल्डेड और नॉन वेल्डेड में डिफरेंस था। अब कस्टमर जो है वो non, ji I think disconnect हो गया था, मैं दोबारा से इसे कनेक्ट करती हूँ। जी ये प्रोडक्ट थी। अच्छा ये प्रोडक्ट ना लाइक इन्होंने परचेज भी होलसेल में की हुई थी, लाइक बल्क में परचेज की हुई थी। अच्छा कुछ केसेस ऐसे होते हैं जिसमें प्रोडक्ट आप ड्रॉप शिप कर रहे होते हो, उसमें आपको इनवॉइस प्रोवाइड करना मुश्किल हो जाती है, क्योंकि amazon उसमें अपील के साथ साथ आपसे ना इनवॉइस और लेटर ऑफ ऑथराइजेशन भी मांग रहा होता है, तो ये चीज आपके लिए प्रॉब्लमेटिक हो सकती है, ठीक है। तो अब आप को मैं ये इसका एक्चुअल जो सिनेरियो था वो मैं आपको बताती हूँ कि ये जो प्रोडक्ट थी इसके साथ ये एक हुक सा था, वो एक प्रोडक्ट का इसमें मिसिंग था। <clears throat> तो कस्टमर ने जो है वो तस्वीरें बनाकर फिर इसकी प्रोडक्ट की सेंड की, और कुछ कस्टमर्स ने complain की कि उसमें होस्ट नहीं था, ये टो हुक नहीं है, केबल नहीं है, इस टाइप की ना कस्टमर की कंप्लेन्स थी इस प्रोडक्ट में। तो प्रोडक्ट जेन्युइन थी, प्रोडक्ट की ऑथेंटिसिटी में कोई प्रॉब्लम नहीं था, लेकिन ये टो बोर्ड था ना, तो ये इसमें टो जो है वो मिसिंग था या केबल मिसिंग थी जिसके साथ उसे अटैच करना था, तो ये कस्टमर की complain थी। उसके लिए ये होता है कि जिस तरह फॉर एग्जांपल ये complain है, अब वो क्योंकि रिमूव हो गई है, यहाँ पर मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पर इसे ओपन करके दिखा रही हूँ। इसी तरह से यहाँ पर प्रोडक्ट आएगी, यहाँ पर लिखा आएगा रॉन्ग प्रोडक्ट कंडीशन, और यहाँ पर डेट लिखी है कि जब amazon ने आपको मतलब वो दिया, नोटिफिकेशन दिया। फिर उसके बाद यहाँ पर उस प्रोडक्ट की डिटेल और SN number आएगा। फिर यहाँ पर listing रिमूव नहीं आएगा, यहाँ पर एक्शन रिक्वायर्ड लिखा हुआ आएगा, और यहाँ पर हाई की बजाय लो लिखा हुआ आएगा। उसके बाद यहाँ पर सबमिट इंफॉर्मेशन का बटन आएगा, your submission is required, ये लिखा हुआ आ रहा होगा यहाँ पर। आप यहाँ पर क्लिक करोगे सबमिशन के लिए, मैं आपको बता रही हूँ। और सबमिशन के लिए आप यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप अभी तो यहाँ न्यू इन्फॉर्मेशन आ रहा है ना, वहां पर आपका अपील का बटन इस तरह से ओपन हो जाएगा, इस तरह से ओपन हो जाएगा। और उसके बाद जो है वो आप क्या करोगे कि मतलब यहाँ पर तो ये आ रहा है ना, वहां पर एक बॉक्स आएगा जहां पर आपने अपील जो है वो टाइप भी कर सकते हो, और टाइप करने के साथ साथ आप अपील को मतलब वो भी कर सकते हो, पीडीएफ अटैच भी कर सकते हो। अपील को पीडीएफ में अटैच करोगे प्लस उसके साथ आप इनवॉइस को लगाओगे। अब क्वेश्चन ये है कि अगर आप ड्रॉप शिपिंग कर रहे हो और रॉन्ग कंडीशन जा रही है प्रोडक्ट की, तो उस सिनेरियो में क्या होगा, उस सिनेरियो में इनवॉइस कहाँ से आएगी, तो उसका भी तरीकाकार मैं आपको अभी थोड़ी देर तक बताती हूँ, और फिर हम उसके ऊपर जो है वो कर लेते हैं। बस एक मिनट दीजिएगा। अच्छा, अब इसमें देखिएगा कि मैं आपको बताती चलूं कि अब हमने इसमें फर्दर जो है वो क्या करना है, मैं आपको गाइड करती हूँ, बस एक मिनट दीजिएगा। अच्छा, ये प्रोडक्ट थी जो कि हमने मतलब परचेज की थी, और ये अच्छी मतलब एक वेबसाइट है, वेब स्टोर एंड स्टोर है उसका नाम, वहां से इसको परचेज किया गया था। और ये जो प्रोडक्ट है <clears throat> यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर रिवेटेड हैंडल लिखा हुआ है, ठीक है, यहाँ पर रिवेटेड लिखा हुआ है और हमारा नॉन रिवेटेड था हैंडल, ठीक है। तो मतलब कहने का ये है कि प्रोडक्ट बिल्कुल सेम थी, लेकिन सिर्फ इतने से डिफरेंस की वजह से मतलब कस्टमर की कंडीशन complain आ रही थी। अच्छा, कंडीशन complain को अकाउंट से कैसे चेक किया जाता है वो मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पर परफॉर्मेंस में जाना है आपने और वॉइस ऑफ कस्टमर में जाना है। <clears throat> यहाँ से जो कस्टमर complain कर रहा होता है आपकी listing के मुताबिक या listing से रिलेटेड, वो आपको यहाँ पर नजर आती है। ये देखो, जो भी listing जिसमें इशू होगा ना वो यहाँ पर पुअर या फेयर या गुड में शो हो रही होगी, और हर एक के आगे ये देखो डिटेल्स आ रही होती हैं। फॉर एग्जाम्पल इस आइटम की मैं देखना चाहती हूँ तो यहाँ सी डिटेल्स पर मैं क्लिक करूंगी, और जैसे ही मैं सी डिटेल्स पर क्लिक करूंगी ना, इसको स्क्रॉल डाउन करूंगी तो यहाँ पर इस ग्राफ के नीचे लोगों के प्रॉब्लम्स नजर आ रहे होंगे, लेकिन इस अकाउंट में नजर नहीं आ रहे अब क्योंकि वो खत्म हो चुके हैं, ठीक है। तो कहने का मकसद ये है कि इस तरीके से आपके पास ये इशू आता है जिसमें आपके कस्टमर्स की तरफ से complain आती है कि हमें ये प्रोडक्ट इस तरीके से मिली है, ठीक है। अब देखो जो मैं आपको बता रही थी कि अगर हमने ड्रॉप शिपिंग कर रहे हैं फॉर एग्जाम्पल, और ड्रॉप शिपिंग के केस में ऑब्वियसली हमारे पास इनवॉइसेस नहीं होंगी, तो फिर हम इनवॉइसेस किस तरह से जनरेट कर सकते हैं मैं आपको वो बता देती हूँ। इनवॉइसेस देखिए एक्सेप्टेबल ज़रूरी नहीं है कि वो 100% एक्सेप्टेबल होंगे, उसके लिए सिर्फ मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पर इसको समझा रही हूँ, और इसमें एक और तरीका कार आपको थोड़ा सा बता दूंगी जिससे आपको ना पता चल जाएगा कि ये एक वेबसाइट है जिसका नाम है sejda.com, ठीक है। इस पर आप कोई भी PDF upload करोगे, फॉर एग्जाम्पल एक इनवॉइस का कोई भी सैंपल आपके पास पड़ा हुआ है फॉर एग्जाम्पल, ठीक है। मैं भी यहाँ पर कोई भी इनवॉइस का एक सैंपल उठा लेती हूँ जो मेरे पास पड़ी हूँ, ठीक है। इनवॉइस का एक सैंपल उठा लेती हूँ यहाँ से, और चलें लेट से मैं इस इनवॉइस को यहाँ से उठा लेती हूँ और इस इनवॉइस को मैंने एडिट करना है, ठीक है। तो एडिट करना आपको बता देती हूँ। देखो ये जैसे ये पेन वाली ही इनवॉइस है वैसे तो, लेकिन अगर इस इनवॉइस को मैं चेंज करना चाहूँ तो वो भी मैं कर सकती हूँ कि यहाँ पर उसका टाइटल चेंज कर दूंगी, यहाँ पर आइटम नंबर चेंज कर दूंगी, यहाँ पर प्राइस, ये प्राइस यहाँ पर इस तरह से हो जाएगी एडिट, ये भी एडिट, यानी कि जो भी PDF है उसको आप इस तरीके से एडिट कर सकते हो, ठीक है। ये नीचे का इसी तरह से रहेगा। वीजा कार्ड है, उसमें से अगर आप डिजिट चेंज करना चाहते हो, अपने कार्ड के लगाना चाहते हो वो लगा सकते हो, फोन नंबर एडिट हो सकता है। फिर फर्दर आपकी ये सारी इंफॉर्मेशन भी यहाँ से हो सकती है। ये कॉन्फिडेंशियल है थोड़ी सी चीजें, मैं इसलिए थोड़ी सी हाइड कर रही हूँ आपसे, ठीक है। बाकी मैं आपको इनवॉइस जो है वो उसका क्या क्राइटेरिया है, इनवॉइस जो एक्सेप्टेबल होती है amazon पर, वो मैं अब आपको बताती हूँ कि amazon की एक्सेप्टेबल जो इनवॉइस है वो उसका क्या क्राइटेरिया होता है। तो <clears throat> आप इसको डायरेक्टली गूगल सर्च भी इस तरह से कर सकते हो, amazon इनवॉइसेस क्राइटेरिया, ठीक है। तो आप इसको सर्च करोगे तो आपको यहाँ पर इजीली मिल जाएगा कि अगर amazon आपसे इनवॉइसेस रिक्वायर करता है तो फिर आप की इनवॉइस जो है वो किस तरह की होनी चाहिए। मैनेज your invoices, अच्छा ये नहीं है, <clears throat> ये एक्सेप्टेबल इनवॉइसेस है कि amazon किस तरह की इनवॉइसेस एक्सेप्ट करता है। देखो बहुत सारे केसेस में आपकी जो इनवॉइसेस हैं वो amazon रिजेक्ट कर रहा होता है, तो उसके बारे में चले मैं आपको वैसे वर्बली बता देती हूँ, आप इन पॉइंट्स को नोट कर लीजिएगा। इनवॉइस जो है वो विद इन 180 डेज होनी चाहिए। मैं वैसे यहाँ पर आपके साथ स्क्रीन शेयर करती हूँ, इस पर लिखती जाती हूँ। इनवॉइस आपकी अगर तो ये छोटी माइनर आपके इश्यूज हैं तो 365 डेज पुरानी, इससे ज़्यादा पुरानी एक्सेप्टेबल नहीं होगी। इसके अलावा सप्लायर की सारी इंफॉर्मेशन उस पर होनी चाहिए, ठीक है, सप्लायर इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। इसके अलावा जो बंदा परचेज कर रहा है, ठीक है, जो परचेज कर रहा है उसकी भी इंफॉर्मेशन होनी चाहिए इसमें कम्प्लीटली।
उसके बाद प्रोडक्ट जो आप परचेज कर रहे हो उस प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन उसमें होनी चाहिए इनवॉइस में क्लियरली, ठीक है। डेट मेंशन होनी चाहिए और डेट विद इन 365 डेज होनी चाहिए। प्लस उसके साथ जो भी प्रोडक्ट है जो आपने amazon पर लिस्ट की है उसकी क्वांटिटी या प्रोडक्ट की क्वांटिटी लाजमी मेंशन होनी चाहिए listing में। उसके बाद प्रोडक्ट की listing में quantity, date, product information, purchaser की इंफॉर्मेशन, सप्लायर की इंफॉर्मेशन और इनवॉइस 365 डेज के विद इन होनी चाहिए, ठीक है। तो जो सप्लायर की इंफॉर्मेशन में हो सकता है वो सप्लायर का नेम हो सकता है, उसकी वेबसाइट हो सकती है, उसका एड्रेस हो सकता है, ठीक है, जो कि amazon में भी मतलब वेरीफाई भी कर सकता है, फ़ोन नंबर हो सकता है। इसके अलावा मतलब नेम हो गया, वेबसाइट हो गई, एड्रेस हो गया, फ़ोन नंबर हो गया, ईमेल हो सकती है उनकी, ठीक है। ये इंफॉर्मेशन में से कोई सी दो इंफॉर्मेशन तो लाजमी होनी चाहिए नेम के अलावा। हाँ, इनवॉइस में लोगो भी होना चाहिए उसका, सप्लायर का, तो फिर ये इनवॉइस एक्सेप्टेबल होती है। जो परचेज करने वाला है उसका जस्ट अगर नेम और एड्रेस भी होगा तो काफी है, ठीक है। नेम और एड्रेस अगर होगा तो वो भी काफी है। बाकी प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन, डेट और प्रोडक्ट की क्वांटिटी, ये चीजें लाजमी होनी चाहिए इनवॉइस में। अच्छा, अब मैं आपको अपील के बारे में थोड़ा सा बताती हूँ कि जब आपने इसकी अपील करनी है तो वो मैं ग्रुप में सैंपल शेयर करती हूँ फर्स्ट ऑफ ऑल, और फिर हम उस अपील को डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं। जी, अब ना हम मतलब इसकी अपील को डिस्कस कर लेते हैं कि जब हमारे पास रॉन्ग आइटम कंडीशन आती है तो ये अपील ना मतलब आप समझो कि एक गोल्डन अपील है जो मैं आपके साथ मैंने शेयर की है। और इस अपील में जस्ट आपने कुछ ही चेंजिंग्स करनी होती हैं, और जैसे ही आप इनवॉइस इसके साथ अटैच करके और <clears throat> मतलब अकाउंट के साथ सबमिट करवाओगे तो फौरी तौर पे आपका अकाउंट विद इन 24 आवर्स जो है वो रीएक्टिवेट हो जाता है, उसमें ये वायलेशन रिमूव हो जाती है। तो इसमें आप सबसे पहले तो बताओगे कि अपने अकाउंट का नेम बताओगे और बताओगे कि फलां ASIN पर हमें इशू आया है। फिर आप इशू डिटेल में बताओगे कि जैसे अभी हमने एक एग्जांपल ली है कि एक ट्रांसफार्मर बोर्ड था जिसके साथ मतलब टो नहीं था, टो मिसिंग था या केबल मिसिंग थी, ठीक है, कस्टमर की ये complain है। तो आप फिर बताओगे कि ये एसिन है और complain की टाइप आपने वॉइस ऑफ कस्टमर में से जाकर देखनी है। दोबारा से बता देती हूँ, परफॉर्मेंस में जाकर आप वॉइस ऑफ कस्टमर को जाकर सारे कमेंट्स को रीड आउट करोगे कि कस्टमर क्या कह रहा है, वही एज it is उसके जो सेंटेंसेस हैं कस्टमर के, उसका एक आपने प्रिसाइज सी कुछ लाइंस बनानी है और उसमें amazon को बता देना है कि प्रोडक्ट जो है वो not as described, wrong item हमारी गई है और कस्टमर complain कर रहा है कि उसे रॉन्ग ब्रांड की जो है वो आइटम मिल रही है। <clears throat> ठीक है, तो उसके बाद आप क्या करोगे कि जो प्रोडक्ट की डिटेल आपने ASIN यहाँ पर आपने देखा प्रोडक्ट का, फॉर एग्जांपल वही मैं ट्रांसफार्मर बोर्ड दोबारा से ओपन कर लेती हूँ, आप उस प्रोडक्ट की एज it is detail यहाँ से उठाओगे। ठीक है, ऐसे ही मैं अभी तो रैंडम ही प्रोडक्ट ओपन कर रही हूँ। <clears throat> Late से ये प्रोडक्ट है, तो आप इसी प्रोडक्ट की ये जो मतलब listing है ना, ये वाली, कि ये उसकी ब्रांड है, ये थीम है, ये टॉय है और ये इसका अबाउट this item है। ठीक है, आपने इसको यहाँ से कॉपी करना है और अपनी अपील में इसकी डिस्क्रिप्शन को वहां पर डिटेल में लिख देना है, कॉपी पेस्ट कर देना है। और फिर आप उसके बाद बताओगे कि हमने ये प्रोडक्ट एक ट्रस्टेबल जो ट्रस्टेड सप्लायर है उससे परचेज की थी और हमने इसके एग्जैक्टली सारे पार्ट्स को चेक नहीं किया, ओवरलुक हुआ हमसे, जो प्रोडक्ट हमने लिस्ट की है उसके इमेज को हमने अब देखा और उसके फीचर्स को बेसिकली हमने मैच किया, तो हमारी नेग्लिजेंसी थी कि हमने उसको ट्रस्टेड सप्लायर से परचेज किया लेकिन हम अपनी इन्वेंट्री को क्रॉस चेक नहीं कर सके। और फिर आप बताओगे कि जो कस्टमर ने complain की थी उनको हमने रिफंड ऑफर किया है, अगर वो कहते हैं तो हम उसे रिप्लेसमेंट भी दे देंगे और हम <clears throat> customer को जो है वो रिफंड भी दे सकते हैं। उसके बाद आप बताओगे कि हमने ऐसे कस्टमर जो अपनी परचेज से सेटिस्फाई नहीं थे उन्हें भी हमने कांटेक्ट किया है। और फिर आप बताओगे कि हम नेक्स्ट टाइम जो है वो हमने फौरी तौर पे सप्लायर से जो है वो कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म कर दिया है। उसके बाद आप बताओगे कि हमने क्या मतलब, क्योंकि अपील के तीन पार्ट्स होते हैं ना, अभी रूट कॉज हमने बताई है, अब हमने फौरी तौर पे क्या किया, प्लान ऑफ एक्शन क्या था, हमने कस्टमर से कांटेक्ट किया है, ठीक है, और उनको रिफंड ऑफर किया या रिप्लेसमेंट ऑफर की है, ठीक है। लेकिन आप ये भी बता सकते हो क्योंकि कुछ केसेस में जैसे ये वाला केस है, इसमें ये वाला सिनेरियो था कि प्रोडक्ट जो है रिप्लेसमेंट के बाद भी वो ऑब्वियसली यही प्रोडक्ट जा रही थी, तो वो ओवरऑल जितनी प्रोडक्ट्स खरीदी हुई थी सब में ही एक तरह का मसला था, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रही थी कि रिप्लेसमेंट में भी वही इशू था, तो अगर इस तरह का भी हो तो फिर आप ये कहोगे कि हम जस्ट रीफंड करेंगे, ठीक है। फिर आप बताओगे कि प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन इम्प्रूवमेंट, आप बताओगे कि हमने एक स्टाफ मेंबर हायर किया जो कि सारी listing की एक्यूरेसी को चेक करेगा, प्रोडक्ट की डिस्क्रिप्शन को चेक करेगा और फिर प्रोडक्ट को एग्जैक्टली चेक करेगा कि क्या वो डिस्क्रिप्शन से मैच करती है। फिर आप क्वालिटी कंट्रोल इम्प्रूवमेंट्स इसमें लाजमी बताओगे कि हम किस तरह से क्वालिटी को कंट्रोल करेंगे और किस तरह से पैकेज की इंटेग्रिटी को देखेंगे, <clears throat> उसके सारे पार्ट्स को चेक करेंगे और फिर कस्टमर तक भेजेंगे। उसके बाद 2 स्टेप प्रोसेस आप उन्हें बताओगे कि हम पहले क्वालिटी कंट्रोल की एग्जामिनेशन करेंगे अगर एफबीए कर रहे हो, क्योंकि ये एफबीए में भी आ सकता है केस और एफबीएम में भी आ सकता है, तो आप एफबीए में ये कहोगे कि हम amazon के वेयर हाउस में भेजने से पहले अपनी प्रोडक्ट की सारी इंस्पेक्शन पहले कंप्लीट कर लेंगे। आप उसे amazon को बताओगे कि हम फुली रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं इस पूरे सिनेरियो की और <clears throat> हम जो है वो ऐसे तमाम कस्टमर जो कि सेटिस्फाई नहीं है उनको हम रिफंड करेंगे और amazon मतलब से पर सेलिंग करते हुए हमसे जो नेग्लिजेंसी हुई है उसको हम ओवरकम करेंगे। और फिर आप ना इसके एंड में डिटेल में आप बता दोगे कि हमारी सेलिंग प्रिविलेजेस वापस कर दें और हम <clears throat> इस इशू को देखते हैं। तो ये होता है कि फिर आप इसके साथ इनवॉइस लगा देते हो और जस्ट आप इनवॉइस लगाकर इसको सबमिट करवाओगे। अब सबमिट कैसे करवानी है वो भी मैं आपको बताती हूँ, मुझे एक मिनट दीजिएगा। <clears throat> Account भी कोई और देख लेती हूँ, अगर सबमिशन, <clears throat> एक मिनट दीजिएगा, अकाउंट भी और देख लेते हैं। चलें, लेट से ये एक है, मैं जस्ट आपको सबमिशन के पर्पस के लिए बता रही हूँ। ऐसे यहाँ पर होगा वो प्रोडक्ट कंडीशन customer complain, ठीक है। अब यहाँ पर क्लिक करोगे जब आप प्रोडक्ट कंडीशन customer complain पर, तो उस टाइम पर <clears throat> जैसे ही आप मतलब करोगे, यहाँ सबमिट अपील का बटन आ रहा होगा, यहाँ पर आपने क्लिक करना है।
और जैसे ही आप क्लिक करोगे ना तो आपकी यहाँ पर वॉयलेशन आ रही होगी, आप यहाँ पर अपनी एक्सप्लेनेशन दोगे, ठीक है। <clears throat> यहाँ पर ASIN की सारी वो जितनी भी चीजें हैं वो सारी मेंशन करके नेक्स्ट पर क्लिक करोगे। अच्छा, मैं बस अभी यहाँ पर ऐसे ही कुछ लिख रही हूँ, ठीक है। आपने जो अपील लिखी होगी वो यहाँ पर पेस्ट करनी है। नेक्स्ट करोगे, यहाँ पर इनवॉइस को अटैच करोगे और सबमिट कर दोगे, ठीक है। तो आप मतलब विद इन 24 आवर्स आपका जो ये आपने सबमिशन करवाई होती है उसके अगेंस्ट आपकी मतलब आ जाती है thank you for reinstating your listing and now you can sell this listing of this SN on Amazon। ये सारी डिटेल उसके ऊपर लिखी हुई आ जाती है। तो <clears throat> कहने का मकसद ये है कि ये बिल्कुल एक सिंपल सा केस है, और लेकिन बहुत सारे लोगों के लिए इसकी वजह से भी अकाउंट में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम आ रही होती है। तो आपने कोशिश करनी है कि अगर आप खुद से भी FBA कर रहे हो तो ये FBA के केसेस में भी ये सिनेरियो क्रिएट हो सकता है और FBM के केसेस में भी हो सकता है। सो अब आपने कोई एक listing इस तरह से देखनी है, या मैं आपको कोई भी listing ग्रुप में शेयर कर दूंगी कि इस listing में ये मसला था, आपने उसके हिसाब से मुझे अपील में ऑल्ट्रेशन करके मुझे ग्रुप में सबमिट करवानी है। अब अगर आपका यहाँ तक कोई भी क्वेश्चन है तो आप पूछें।
बेसिकली जो हमारा ये टॉपिक है, ये जो प्रोडक्ट की कंडीशन उसकी कस्टमर ने जो हमें complain की थी उससे रिलेटेड है ना, यही बताया ना आपने आज?
जी जी जी, बिल्कुल ऐसे ये रॉन्ग कंडीशन आइटम के बारे में बताया।
मतलब अगर इस तरह का कोई केस होता है तो मार्केट में जो इसको कहलाया जाता है वो रॉन्ग कंडीशन आइटम होता है, कहलाता है वो इस तरह।
जी जी जी, रॉन्ग कंडीशन आइटम होता है, ठीक है। ये पॉलिसी कंप्लायंस है बेसिकली, उसकी वायलेशन है, पॉलिसी कंप्लायंस वायलेशन होती है ये, ठीक है, जिसमें रॉन्ग कंडीशन आइटम होती है उसमें एक वायलेशन आ जाती है आपके अकाउंट के ऊपर, और उस वायलेशन को रिमूव करने के लिए you need to submit appeal as well as invoices। तो अपील का सैंपल मैंने शेयर कर दिया है, आप प्रोडक्ट को देखोगे, उसमें तलाश करोगे वॉइस ऑफ कस्टमर में जाके कि कस्टमर की क्या complain है रिगार्डिंग प्रोडक्ट, आप फिर उसी complain को एज it is अपनी अपील में एडिट करोगे, जो अपील का सैंपल मैंने ग्रुप में शेयर किया है,
ठीक हो गया।
ठीक है।
आपकी वो आपने कल भी एक टास्क लगाया था, वो इंशाल्लाह रात को लेट नाइट ना मैं वो वाली अपील फिर ये वाली इंशाल्लाह कल तक सबमिट करवाएंगे आप।
चलें, that's great, that's great. अच्छा, नेक्स्ट वीक जब हमारी क्लास होगी तो उससे पहले पहले आपने ये दोनों टास्क मुझे ग्रुप में शेयर कर देने, और फिर ये कि जो भी आपके इश्यूज इन दोनों क्लासेस से रिगार्डिंग होंगे वो हम नेक्स्ट क्लास में रिजॉल्व करेंगे, और इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट टॉपिक की तरफ भी मूव करेंगे। तो
ठीक हो गया, बाकी ठीक हो गया मैम।
जी, किसी और का कोई क्वेश्चन है तो काइंडली पूछ लें।
जी मैम ना एक क्वेश्चन था मेरा इससे अलावा मैम, एक ना वालमार्ट का अकाउंट था, तो उसके लिए ना मैं TIN number चाहिए था, तो वो कहाँ से मिलेगा और उसका?
जी जी।